नमस्कार, न्यूज नेशन देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं Lakshya Sharma. One day world cup 2023 Bharat में होना है, भारत को मेजबानी मिली है, लेकिन अब खतरा सामने आ चुका है और बहुत सारी बातें हो रही है। पाकिस्तान एक साइड कह रहा है कि हम वनडे world cup खेलने के लिए भारत नहीं आएंगे अगर भारत एशिया कप खेलने के लिए पाकिस्तान नहीं आता है तो। अब पाकिस्तान धमकी दे रहा है, वहीं इंडिया बार बार कह रहा है कि देखिए आप कुछ भी कर लीजिए, हम पाकिस्तान तो नहीं आएंगे। इसके बाद पाकिस्तान की धमकियां बढ़ती जा रही है। अब इसका कुछ फायदा होगा या नहीं होगा ये अलग बात है, लेकिन धमकियों का सिलसिला शुरू हो चुका है। वहीं दूसरी तरफ इससे भी बड़ी एक खबर आई है कि ICC ने भी BCCI को एक सख्त चेतावनी दी है कि अगर आप वो मसला नहीं सुलझाएंगे तो हम आपसे 2023 वनडे world cup की मेज़बानी छीन लेंगे। इसका मतलब ये है कि भारत में अगले साल वनडे world cup नहीं होगा। तो मुद्दा क्या है? दरअसल ये मुद्दा पूरा है BCCI और भारत सरकार के बीच में टैक्स को लेके। आप सभी को पता है कि सरकार, जो भारतीय सरकार है, वो BCCI से टैक्स लेती है एंटरटेनमेंट टैक्स के नाम पे। वहीं BCCI का कहना है कि हम टैक्स नहीं देंगे क्योंकि हम एक प्राइवेट संस्था है। और अब ICC के सामने भी दिक्कत ये है कि अगर भारत को मेज़बानी मिलती है तो उनको टैक्स के रूप में बहुत बड़ी रकम देनी होगी। साल 2016 का टी ट्वेंटी world cup हुआ था भारत में, जिसके बाद ICC को बहुत बड़ा टैक्स देना पड़ा था। हालांकि उसकी भरपाई उन्होंने BCCI से की थी। तकरीबन तकरीबन 190 करोड़ रुपए ICC ने BCCI की जो वार्षिक आय है यानी सालाना आय है उसमें से काट लिए थे। अब पूरा मुद्दा और ज़्यादा सुलझ गया है और ICC ने साफ साफ शब्दों में कह दिया है BCCI से कि आप अपनी सरकार के साथ ये मुद्दा जल्द से जल्द सुलझाएं, हमारे पास ज़्यादा वक्त है नहीं। अगर मुद्दा ये आप नहीं सुलझा पाते हैं टैक्स का तो हम आपसे मेज़बानी छीन कर किसी और दूसरे देश को दे देंगे। तो अब BCCI क्या करेगी? BCCI ये भारतीय सरकार से बात करेगी। आ, अनुराग ठाकुर है वहाँ पे, आप सभी को पता है, आ, मंत्री भी है, BCCI के भी अध्यक्ष रहे हैं और भी बहुत सारे, जय शाह के पिता खुद आ, अमित शाह गृह मंत्री है। तो उम्मीद करेंगे कि मसला सुलझ तो जाएगा, लेकिन जिस हिसाब से ICC ने भारतीय टीम, भारतीय क्रिकेट बोर्ड को धमकी दी है या कहें सख्त हिदायत दी है, उसको देखकर थोड़ा सा तो डर बैठा हुआ है, क्योंकि एक तरफ BCCI है और दूसरी तरफ भारतीय सरकार है। ये बहुत लंबा विवाद है और ये विवाद खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है, लेकिन उम्मीद है कि 6, 7, 8 महीने बचे हुए हैं, उससे पहले ये विवाद सुलझ जाएगा और वनडे world cup 2023 भारत में ही होगा, क्योंकि सभी भारतीय क्रिकेट फैंस को उम्मीद है कि जैसे 2011 वनडे world cup हमने अपने घर में जीता था, उसी तरीके से 2023 का वनडे world cup भी हम अपने घर में जीतेंगे और जो ICC ट्रॉफी का सूखा आ रहा है उसको हम खत्म अपने देश में ही करेंगे। तो वनडे world cup के बारे में आप क्या कहेंगे? टीम इंडिया के मौजूदा प्रदर्शन को देखते हुए आपको लगता है टीम वनडे world cup जीत सकती है? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। इसके अलावा न्यूज़ नेशन को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर लीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।